हुआ है दोस्तों सरुस्तिक ग्रूप साफ कालेजेज के इस डिजिटल प्लेटफार्म पे आप सभी का स्वागत है इस बारे में हम लोगों पड़ चुका है Häuto इस वीडियो में हम लोग शुक्षा की प्रिकीरतु के बारे है पढहेंगेरे के सिप्र किपकिट्थी का प्रिकरति पर यहाँ पे सिप्च्छा के नेचर से है सिक्षा के नेचर से ठीक है आपको पता कि हर ब्यक्ति का हर बस्तु का कोई अपना एक नेचर होता है अपना एक प्रकिट्टी होता है ठीक है उसी तरह से सिक्षा जो सब सब्द है इस सिक्षा सब्द का भी अपना एक सिक्षा के मांदियम से क्या किया जाता है ब्यक्ति के ब लिभावार में परी वर्वर्तन लाया जता है, यह लोगों को पता है और यह जो भ्यक्ति के ब्यवहार में परीवर्तन होता है, भ्यक्ति को मुख्यता यह परीवर्तन तीन रूपkeit की आ जाता है प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् मिक्षा जो सब्दाइक सिख्चा सब्द का प्रयाती परोप्रा इत लिया जाता है लेकिन इस कछा का जो प्रकेटीय से vector व भोक्तिके ब्योहारों में परीवर्थ परिवर्थ प्रिवर्थ इसी कि सी उद्धेति की आधार पर इवसेवस्ते का हो ठीक है यही हम शिक्षा की प्रकृति के अंतरगत जानते हैं एक नहीं हर्थार एक प्रकृति को नई नई तत्थ्यों का ज्ञान कराने वाली एक प्रकृति को नए नए विसेओं के बोध कराने के लिए एक तत्थ्य जिन आधार पर व्यक्ति को नई नई तत्थ्यों की जानकारी इस तरह से सिक्षा के तहत सिक्षा के द्वारा व्यक्ति का बालक का सरवांगिड विकास किया जाता है आसपास पड़ोस उसके जीवन सहली के मारगों को ध्यान में रखते हुए उसके बेवहार में क्या किया जाता है परिवर्दन लाया जाता है यही इसके अंत्रगत जाना जाता है तो सिक्षा के प्रिकिट के अंत्रगत जाना जाता है जैसा कि आप लोगों को पता है कि सिक्षा क्या एक सीखने वाली परिक्रिया है तो सीखन या जो बालक है वह बालक क्या है बालक एक सामाजिक प्राणी है कैसा प्राणी है सामाजिक प्राणी होने के नाते बालक को क्या करना है सामाजिक तथ्यों का बोध कराना है क्या करना है सामाजिक तथ्यों का बोध कराना है ठीक है जब सामाजिक तथ्यों का बोध कराया की आधार पर व्यक्ष्टि के अंदर नहीं नहीं तत्तियों का समाविश किया जाता है जिसके मात्याम से व्यक्ति एक समाजी पॉराणी के रूप में उभड़ा। ठीक है अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अगला हम लोगों का टॉपिक है सिक्षा का विसाय च्छेत्र क्या है सिक्षा का विसाय च्छेत्र के अंतरगत सबसे पहला मतलब सिक्षा का कौन कौन सा च्छेत्र है किन किन च्छेत्रों में सिक्षा का परियूक किया जाता है या सिक अपय्चा के मंदयां से कौन-कौन से च्छेत्र प्रभावत सिद्ध कर चैसे इन को इनके ऊपर अपना डालता। सब्सक्षा का इतियास या अभी सिक्षा के एक्षेत्र के अंतरगत आता है ठीक है और इसकी माध्यम से हम सिक्षा का विकास कैसे हुगा ठीक है सिक्षा का विकास कैसे हुगा प्राचीन काल में सिक्षा कैसी थी या प्राचीन काल जिसे हम बैतिक बहुत काल के रूप में जा से हुई आदनिक काल में सख्षा की रूपों में दिया जा रहा है ठीक है यहां कह सह कर दोसिख्षा का उद्दे से क्या था या सभी चीजें हों किसके अंतरघत पड़ते हैं तो चा इतियास के अंतरघत परते हैं यानि की बतमान से प्रव पर्तमान से पहले टेक के जो भी शीक्षा के संदर्व में तथे आउगण करा है गए उन्न सबका जानकारी हम को धालते हैं तो सिक्छा के इतिहास के अंतरगत हैं प्राप्त है करते हैं दूसरा है सिक्षअ åt。 हुआ अब सिक्षा ढर्संद्र के माधियुम् सीट आपको पता है की दर्सं क्या है दर्शन क्या है दर्शन के आधार पर ब्यक्ति क्या करता है अपने उद्देस्यों का निर्धारन करता है क्या करता है अपने उद्देस्यों का निर्धारन करता है यानि कि लच्छे निर्धारित करने की एक प्रिक्रिया या एक तत्य दर्शन है अत्ता है दर्शन के माध्यम से ब्यक्ति अपने लक्षों का निर्धारन करता है और उस दर्शन के आधार पर ब्यक्ति यह जानता है कि सिक्षा का मुल्य क्या है सिक्षा का स्वरूप क्या होनी जी यह सिक्षा किया हो सकता क्या है सिक्षा और दर्शन में संबंद क्या है इस तरह से दार्शनिक परिप्य कि आधार पर कुछ सहची का अधाराओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षा से संबंदित विभिन बहारकार के पहले निर्धारित की जाती है जैसे इसमें कहा सकते हो आपकी सिक्षा का उद्देश सिक्षा का पाठेकरब और सिक्षण विदिया ठीकले अनुसास बिद्याल सिक्षण विध्यार थी यह सभी तत हम शिक्षा दर्शं को मत्यम से विचार भाराओं की अंतरगत बढ़ते पर अना जो भी प्राचिन विचार धारा है ठीक जैसे आपलों पास्चा तक फिलस्फी के तरीगत आधर्समाद प्रकिर्तिवाद परियोजन वाद यह सब चीज घबते हो यह ठार्त वाद भारतिय दर्शन की अंत्रगत आप लो गान्दीजी को पढदे हो, गार्धी जी का शरयोधय दर्शन सवामी विवेकादन जी को पढ़ते हो रविन्ना टैगोर जी को पढ़ते हो और विंद घोस जी को पढ़ते हो इन्हों ने सभी लोगों ने सिक्छा से संबंदित अपने क्या विचार व्यक्त किया है इन्हों ने सिक्छा से संबंदित कौन-कौन से उद्देश से निर्धार ईता है सिर्चा के खेर भन के रूप में इसक वास हे अगला है शेवे ऐस मेदर उर्ब किया है जुट्यक्षा मसे आप लो जाते हैं उसेिकने एक परकरिया जैसा विज्ञान है तो बालग के बंल मात्यान यई किया से या किन रूपों में सीखेगा इन सभी चीजों का निर्धारण अता व्यक्ति की ब्यवहारों के अनुरूप, व्यक्ति की अवस्थाओं के अनुरूप, सिक्षा का स्वरूप क्या होना चाहिए, ये सभी कौन तैंकरता है, तो सिक्षा मनोविज्ञान तैंकरता है, यानि कि सिक्षा मनोविज्ञान के माध कि आपका है है क्या चाहर कि या वी चिक्षा का जेटर है या सिक्षा कहते है रूप में जानी ज़त अना उसके बास से अग्ला या सैच्छ प्रसासन क एक हो इस नो जो भी प्रबंधन या मैनेजमेंट से संबंधित कारे हैं या सभी किसके अंत्रगत आते हैं सच प्रसासन के अंत्रगत आते हैं विद्यालें के लिए बिद्यालें में कौन सी नियमावलियों होनी चाहिए जब कहां पर किस प्रकार से भी नियमावली होते हैं इन सब का देख रेक सेचिक प्रसासन के अंत्रकत होता है या सेचिक प्रसासन के मांतियम से चीजों को जाए यह भी सिक्षा का एक्षेत्र है अगला है सेचिक समाज सास्त्र क्या है सेचिक समाज सास्त्र अब सिक्षा क्या करना है सिक्षा किसको देना व्यक्ति को देना है या बालक को देना तो बालक क्या है एक समाजिक प्राणी है कैसा प्राणी है समाजिक प्राणी है तो समाजिक प्राणी होने के नाते बालक के अंदर समाजिकता का बोध कराना समाजिक कौसलों को विक्सित करना या समाजिक कुसलता विक्सित करना वह सभी चीजे सहचिक समाज सास्त के अ इसनाज में लोगों को सिख्ष्य किया सकता ताकि वह उन से समस्यां हैं इन समस्यां का कैसा सामाधान है और इन समस्यां को उत्पन होने का कारण क्या है इन सभी चीजों को हम सैस्चिक समस्यां के अंत्रगत जाते हैं जैसे हम देख सकते हैं कि पूरो प्रार्थ में कैस्तर प्रार्थ में कैस्तर मात्मी कैस्तर सिक्षा के जितने भी अस्तर निर्धारित किया गया है जो भी प्राववस्था के व्यक्ति है जो भी सिक्षा के जो भी अभिभावक है इनका सिक्षा में इंट्रेस्ट क्यों नहीं है कौन-कौन से कारण है कौन-कौन सी समस्थ्या है इन सभी समस्थ्याओं का हो गया सिक्षा के सैचिक समस्थ्या त्जेत्र के अंत्रगेद्र करते हैं ठीक है न अगला है तूलनात्मक शिख्षा 550 का तर्ट फर कई देशों की सिक्छा रिवस्था के बिवस्था जो थे उन सब्सक्राइब को ध्यान में रखते हुए प्रती एक देश से तुलनात्मक अधियन किया जा सकता है और जिस देश की सिक्षा वे उस तेस की जिन पहलू को प्रभावित किती है, उन्हे जो भी उनकी विशेस्था हैं, जो हमारे देश में लागू हो सकते हैं, जिर का अपने देश को भी इस अंतरगत रखते हैं और हम क्या करते हैं अपने देश की सिक्षा वेवस्ता में परिवर्ता लाते हैं यह अभी सिक्षा के छेत्र के अंतरगत आता है अगला सिक्षण विधियां सिक्षण विधियां यह भी सिक्षा का एक का सकते हैं कि मोलभूत छेत्र है क्योंकि सिक्षा बालक को किसी न किसी बिधि के द्वारा ही दी जाते हैं बालक को सिक्षा किसी न किसी बिधि के रूप म कि जिएधी कि जब Tक भी नहीं होंकि तब तक बालक को सिक्षा नहीं दी सकते। तो विधियों का भी हम सिटा कए सिक्षा के च्छित्रों के रुप में ग्धैन करते हैं जैसे विधियों वह Powstuse है नवीन विधिया जैसे केडरियों के विस्तार किया गया विश्थार विकास किया गया अता इन विधियों के अलावा भी विविन प्रकार की शिक्छार्विदिया नहीं bijvoorbeeld कि ऑन्तियम से बहुगों को सिपश्चित या जा सकता है इस तरह से या सिख्श्चा के अंग्याद भी आ DAVID न respiratory पयल्वाव कर चार्चा किया गया kiedy झाल झाल